आप सभी लोग इन्हें तो जानते ही होंगे, भोजपुरी स्टार, और अब आप देखते हैं कि राजनीति से भी जुड़ चुके हैं और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये लोकसभा सदस्य भी चुनाव भी लड़ चुके हैं, लेकिन आपने देखा होगा कि इन्हें हार का सामना करना पड़ा था। जो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं अखिलेश यादव के सामने ये चुनाव में खड़े हुए थे। तो आज हम लोग बात करेंगे दिनेश लाल यादव के बारे में। और दिनेश लाल को आप लोग निरहुआ के नाम से भी जानते हैं और इन्होंने कई मूवियाँ भी भोजपुरी की हुई हैं और काफ़ी अच्छे एक्टर माने जाते हैं, इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं और फिर चाहे आप लोग एक्टर के रूप में इन्हें पसंद करते हो या नेता के रूप में पसंद करते हो, और ये कभी-कभी आप देखते हैं कि काफ़ी चर्चा में बने रहते हैं, तो मुझे लगा कि इनके बारे में एक सामान्य जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए। आप अपनी स्क्रीन के सामने इनकी फ़ोटो भी देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं, पिक्चर भी देख रहे हैं। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो दिनेश लाल यादव इनका नाम है, असली नाम है, वास्तविक नाम है। और इनके जो प्रसिद्धि मिली हुई है, जिसे के नाम से दुनिया भर इन्हें जानती है, हर कोई जानता है, निर निरहुआ इनका उपनाम है। इनका जन्म होता है 2 फरवरी उन्नीस सौ उन्यासी को इनका जन्म हुआ था। टंडवा गाजीपुर उत्तर प्रदेश में इन्होंने जन्म लिया था। एक बार आप लोग एक बार उत्तर प्रदेश को देख लीजिए, ये हमारा प्यारा भारत है, उत्तर प्रदेश आपको देखने को मिलेगा और लखनऊ इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा सीटें आपकी 403 देखने को मिलेगी, विधान परिषद में 100 सीटें देखने को मिलेगी, राज्यसभा में 31 सीट, लोकसभा में 80 सीटें देखने को मिलेगी। कितनी? 80 सीटें देखने को मिलेगी। अगर हम लोग इनकी पत्नी की बात करें तो मनसा देवी इनकी पत्नी का नाम है निरहुआ की, और इनके दो बच्चे हैं। क्या है? दो बच्चे हैं। इनकी अगर शिक्षा की बात करें तो मलिकपुरा महाविद्यालय से इन्होंने स्नातक किया हुआ है। क्या किया हुआ है? स्नातक किया हुआ है। अगर हम लोग निरहुआ की फिल्मी फिल्मी करियर यानी कि फिल्मों के सफर की बात करें तो वही अगर दिनेश लाल यादव यानी कि उर्फ निरहुआ की भोजपुरी करियर के बारे में बात किया जाए तो उन्होंने अपने भोजपुरी करियर की शुरुआत साल 2001 में भोजपुरी एल्बम मलाई खाबे बुढ़वा के साथ किया था और उसके बाद वो लगातार गाने गाते रहे। फिर साल 2003 में उनका एक भोजपुरी एल्बम रिलीज हुआ था जिसका नाम था निरहुआ सटल रहा, और इस एल्बम में ने उन्हें भोजपुरी जगत में प्रसिद्ध कर दिया और यह गाना भोजपुरी दर्शकों को खूब पसंद आया।
और आप लोग भी अगर भोजपुरी मूवी देखते होंगे, गाने सुनते होंगे तो आपको भी पसंद आते होंगे। इसके बाद उन्होंने अपनी भोजपुरी फिल्म, फिल्मी करियर की शुरुआत की। साल 2008 में भोजपुरी फिल्म निरहुआ रिक्शा वाला के नाम से इनकी मूवी आई हुई थी, जिसके बाद उनके साथ मुख्य भूमिका में भोजपुरी एक्ट्रेस पाखी पाखी हेगड़े थी और यह फिल्म सुपर डुपर हिट हुई थी। और इसके बाद आप देखेंगे निरहुआ ने पीछे मुड़कर नहीं देखा, back to back Bhojpuri industry को कई हिट फिल्में दी, जिसमें आप देखेंगे निरहुआ रिक्शा वाला टू, सात सहेलियां, गंगा जमुना सरस्वती, एक दूसरे के लिए, निरहुआ हिंदुस्तानी, पटना से पाकिस्तान, राजा बाबू, गुलामी, राम लखन, इस तरह की कई मूवियों में इन्होंने काम किया और ये मूवी काफ़ी लोगों के द्वारा पसंद भी की गई है। दिनेश लाल यादव की कई फिल्में बहुत जल्द रिलीज होने वाली भी हैं और आप देखते हैं उनकी बहुत जल्दी जल्दी क्या होती रहती हैं, मूवी आती रहती हैं। अगर निरहुआ का मतलब क्या होता है, ये आपके मन में कई बार सवाल आता रहता होगा कि आखिर निरहुआ शब्द का मतलब क्या है। तो आपको बता दूं कि निरहुआ एक भोजपुरी शब्द है या संस्कृत शब्द निरहु से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है सिंदूर, और सिंदूर की लाज रखने वाले पति को निरहुआ कहा जाता है। दूसरे शब्दों में पति धर्म का निष्ठा से निर्वाह करने वाला व्यक्ति निरहुआ कहा जाता है। और वैसे लोकगीतों में इस शब्द को जोरू के गुलाम के उपयोग लिए उपयोग में लाया जाता है। अगर हम लोग इनके राजनीतिक में करियर की देखें, राजनीतिक यात्रा की, तो उत्तर प्रदेश और बिहार में दिनेश लाल यादव को लोग खूब प्यार करते हैं और इसी कारण उन्होंने राजनीति में भी कदम रखा। उन्होंने साल 2019 में मोदी का समर्थन करते हुए भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ली और 2019 में हुए लोकसभा चुनाव में निरहुआ ने आजमगढ़ से समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार अखिलेश यादव के खिलाफ चुनाव लड़ा था और उनको चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। तो ये कहानी है निरहुआ की। तो जो एक्टर हैं उसके रूप में भी आप देख चुके हैं और पॉलिटिशियन के रूप में भी आप लोग इन्हें जान चुके हैं। और अखिलेश यादव चुनाव इससे 2019 के लोकसभा चुनाव में चुनाव जीत हासिल की हुई थी और आजमगढ़ से लोकसभा सदस्य बने थे और दिनेश लाल यादव को हार का सामना करना पड़ा था। आपके मन में भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी दिलचस्पी है तो आप लोग उसका नाम बताइएगा, उस पर भी हम लोग एक सामान्य चर्चा कर लेंगे। ठीक है, आप लोग एंजॉय करिएगा।